ओम शांति। आज 5 अक्टूबर 2023 है। सिद्धि स्वरूप बनने की कौन सी सहज युक्ति, कौन सी सहज विधि है, वो आज का Slogan बता रहा है। आइए आज के Slogan द्वारा सिद्धि स्वरूप बनने की विधि जान लेते हैं। दिव्य बुद्धि द्वारा सर्व सिद्धियों को प्राप्त करना ही सिद्धि स्वरूप बनना है। दिव्य बुद्धि हम ब्राह्मण बच्चों के लिए जन्म सिद्ध अधिकार है। बाबा के गोद में जन्म लेते ही सर्वप्रथम वरदान, सर्वप्रथम गिफ्ट जो बाप दादा से प्राप्त होती है वो है दिव्य बुद्धि की गिफ्ट, दिव्य बुद्धि का वरदान। और दिव्य बुद्धि अर्थात होली हंस बुद्धि, स्वच्छ बुद्धि, शुद्ध बुद्धि, पवित्र बुद्धि। और दिव्य बुद्धि की निशानी यही है। पहली बात तो दिव्य बुद्धि यथार्थ परखने की शक्ति का समर्थी रखती है। दिव्य बुद्धि जहाँ है वहाँ पर स्वयं को परख सकते हैं, सेवा को परख सकते हैं और संबंध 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 संपर्क की शक्तियों को भी परख कर उसी अनुसार अपने लिए कार्य में लगा सकते हैं। दूसरी बात, दिव्य बुद्धि की निशानी है यथार्थ निर्णय लेना, स्वयं को पहचाना, बाप को पहचाना यथार्थ रीति से और परिवार को पहचाना और उसी पहचान के आधार से यथार्थ निर्णय ले करके बाबा से सर्व प्राप्ति के अधिकारी प्राप्त करना, यह है दिव्य बुद्धि की दूसरी निशानी। बाबा से सर्व प्राप्ति के अधिकारी प्राप्त करना माना सर्व प्राप्ति संपन्न बनना। सर्व प्राप्ति में सर्व सिद्धि की प्राप्ति भी आती है। तो आज विशेष रूप से सिद्धि की बात हो रही है, तो सिद्धि स्वरूप कैसे बनना है वो दिव्य बुद्धि के द्वारा ही हम सिद्धि स्वरूप बनते हैं। बाबा ने फॉर्मूला बताया हुआ है सिद्धि स्वरूप बनने की। पहला है विधि द्वारा सिद्धि और दूसरा है साधना द्वारा सिद्धि। और दिव्य बुद्धि ही विधि है सिद्धि स्वरूप बनने के लिए। जहाँ बुद्धि की स्वच्छता है, पवित्रता है, वहाँ पर सिद्धि ना हो ऐसा हो नहीं सकता। और साधना किस चीज़ की है? साधना है एक की।
एक बाबा दूसरा न कोई, एकाग्रता की साधना, एकांत वास होने की साधना और एक रस होने की साधना, तो ये भी दिव्य बुद्धि द्वारा ही होती है। इसलिए इन दोनों के माध्यम से, दिव्य बुद्धि और साधना के माध्यम से ही हम सर्व सिद्धियों की प्राप्ति कर सकते हैं। ओम शांति।